नमस्कार दोस्तों मैं संदीब मोतरा आपका सवागत करता हूं आपकी अपनी किचन जम्मू की तेशी किचन आज हम आपके लिए लाएं हैं पानी पूरी पानी पूरी बनाने की विदी आपको स्टेब बाइए जाएगी इस वीडियो को जाद से जादा लाइक करिए शेर करि सब्सक्राइब करिए और इसके रिलेटर जितने वी वीडियो हैं वह हमारे आई बटन पे पताई जाएगी आपको इस वीडियो में अन्त तक बने रहे हैं आपका आपना संधीरों मोतरा आज हम बनाने जा रहे हैं पानी पूरी पानी पूरी बनाने की विजी सबसे पहले दो चमच मैदा लेना है आदी कडोरी लेनी है दो कडोरी आटा लेना है और एक कप खुनगुरा पानी सबसे पहले हमने क्या करना है आटा को एक बोल में डालना है फिर शुद्री को डालना है और दोचमच मैदा लेना है मैदा सिर्फ वाण्डिंग लिए लेना है जाधा नहीं कि हम इसमें बेकिंग हो रहे हैं अब पानी को अइस्टाइस्टा करके कि हमने डालना है थोड़ा थोड़ा करके डालना कि आटे को सकत घूंदना है पानी को थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है तो हमारा अट्टा घूंद के लगबक त्यार हो चुका है तो सबस्कत होना चाहिए ज्यादा नहरम नहीं होना चाहिए अब इसको हम क्या करेंगे अच्छी दरां से अब इसको हम एक गीला कपड़े से आधे गंटे के लिए छोड़ देंगे तब तक इन बिट्बिन हम पानी बना अब तो दो अब बनागे लाइंगे एक अपर के लिए को पानी बनाने के लिए हम्में सबसे पहले का जाई जाए एक कटोड़ी का हमने लिगा रस निकाल लिए गोल बनाके मिंटली ले ले लिए एक टोड़ी टेश और हळी प्रेश और चाड मसाला ले लिए अब सबसे पहले हमारे पास एक बोल लेना है एक बोल में हमने सबसे पहले क्या किया अपनी इमली का जो बोल था हमने एक टोरी इमली से बोल पुनाया था वो अमने डाल दिया अब हमने सबसे पहले किया इनको अची तरह से ग्राइंड कर लेना है हमने यह विर्ची को दाल दिया कि तीखा आपने हिसाब से डाल सकते हो कितना तीखा हमें थोड़ा जादा चाहिए था में अब इसको अच्छी दरा से ग्राइंड कर लेना है और चार मसाला और साथ में थोड़ा सा बूना हुआ जीरा था वह भी अमने डाल दिया थोड़ा सा नमग डाल लिया बाकी पाजम अब हमने इसको अच्छी दरां से ग्राइंड कर लेना है बार एक बिल्कुल पहले जड़का देंगे एक से थोड़ा और थोड़ी दरबी चलाएगे लिए देखिए हमारे मिंटलीव का और मिर्ची का पेस्ट रडी हो गया अब हम पानी बना लेते हैं पानी मिनाने के हमने जो मिली का गोल था उसमें हमने जो अभी पेस्ट बनाया था वो डाल दिया नमक स्वादर नुस्वार ले लेना है कि मिर्ची डाल दी थोड़ी थी तो चमच और सौंपोर डाल दिए कि लाओ डाउन के सलते हमारे बस धनिया की थोड़ी शौटे थी हमने धनिया पोर्डर का प्रियोग किया है दो चमच कि मिक्स कर लेते हैं कि देखिए अब इसमें थोड़ा सा पानी जालेंगे हम आस हमने पानी डाल दिया है कि देखिए हमारा एक दम बढ़िया तीखा मसालेदार पानी त्यार हो जुग अब लास में थोड़ा से इसमें बूंदी डालेंगे और थंडा करने के लिए हम इसको थोड़ी जी बर्फ डाल के रखेंगे थोड़ी ज़र हमारा पानी थंड़ा है तब तक हम गोलगा पे बना लेते हैं मिलते हैं बने रहेगा इस वीडियो में अन्त तक देखिए हमारा आटा दस से बीस मिनट के बाद हो चुका है अपनी ज थोड़ासा ऑइल तबालेते हैं याठ शिप के गली आप बोल करना जाओ गोल आश्यक्तू ढासे मिलें जाओ हूँ पोड़ासा हाथ बोल लगा लुद्ट एव जाए एक चपाती मेनाते हैं वैसी उसिसटांसे बनाना है हमने अल्यास भश्य हो ईससे थोड़ा-स पतला बन तेल लगाने दोस्तों यह चिपके कजानी है जरूरी नहीं है कि आप गोली बनाओ जैसे भी है पुछंग से आप इसको बना रखते हो जीजे दोस्तों पंचुक्या में काटने के लिए हमने प्रयोग किया है थोटे चोटे से इसको आप चाहे तो पर बढ़ा बना जाते हो तो तो उसजी बहुत अब बढ़े वाले कट्रकश प्रयोग कर चाते थे हो फोड़े गुमालों कातने के बाद इससे जल्दी आया था है अब दोस्तों को आट्रे को भ्यांगने जूरूरत नहीं है यह बाद में भी काम आएगा अब यह जो थे कि इनको एक गीरे कप्रे के लिकार के रख देना है तांकि हमारा जो पोड़ी है थी छोटी-छोटी यह अच्छा डंग से मुएस्ट ने तरा से सूख जाएंगे इतनी देर में हम कडाई में तेल को रखते हैं और गरम कर लेते हैं इसी तरह से बाग्की का भी आटों को कि लेके पेड़े लेके इस तरह से रख देंगे और आपने जब भी इसको रखना है उसको दोनों साइड से अच्छंग से दस मिनट के लिए इसको डख लेना है ताकि यह मौइस्ट रहे तेल हमारा गर्म हो चुका है अब हम इसमें तब से पहले गया देंगे पानी पूरी का जोने छोटी पूरी बनाए थी उसको डालेंगे और उपर से हलका हलका हथा थप तबाएंगे तब आने जए इसमें देखिए इस तरह से आपने दो अलग-अलग डंके लिए है छोटे बचों के लिए और बड़े अपने लिए थोड़ा इसमें साइज फोड़ा हमने कि यह देखिए है कि अब थब अच्छी तरह से इसको पकाएंगे एक शाड़ से इसको तो अब बरोनी हो जाए जैसे गोल्गप्य का रखका जब उत्तर अब इसी तरह से हम बाक्य वाले गोल्गप्य निखा लेंगे दोस्तों हमारी पानीपुणी पंके त्यार हो चुकि है अब हमने उसके लिए पहले से कोछ चीज़े प्रपेर करके रखी हुई थी आलू को बॉयल करके रख ली है एक कटोरी दें देली है हमने इसके साथ एक स्पैशल चीज बनाई है खजूर कि चटनी मिठी आप चाहिए तो अपने मर्थी से मिठी चत्नी बना सकते हैं और खटा पानी आपने देखा ही है यह हमारे हमने दो किसम के अलग-अलग कुल कर प्रिबना हैं बढ़े और चोटे साइब चोटे बच्चों के लिए बढ़े हम लोगों के लिए तो यह हमारे गोल कप्पे बनके त्यार है अब आपको एक बताते हैं तो आप से चड़ें गफालो तैंग थोड़ी से ने चट्री और कि यह हमने फिज में रखे जी थंडा करने के लिए और पानी यह हमारा गोलगपता त्यार हो चुछ और आप भी अपने घर पे इसको ट्राइक करें बनाने के लिए अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आये तो इसे शेर करो लाइक करो और कमेंट करो आप आगे क्या बनाना देखना चाहते हो इस वीडियो में